हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू फेंटास्टिको स्टॉडी आज मैं क्लास नाइन मैच चैटर सर्फिस एरियन वॉल्यूम्स का एक क्वेश्टिन स्वाइब करने जा रहा हूँ अब यहां पर हमको एक मेटालिक बॉल दे रखी है और इसकी डेंसिटी दे रखी है और हमसे पूछा है उसका मास कितना होगा तो आईए इस क्वेश्टिन को हम एक क्लॉथ के मदद से समझते हैं अब सपोस कीजे यह एक क्लॉथ है तो इसका मास क्या हुआ mass यह हुआ कि यह कितने matter से बANA है यानि यह कितने gram cloth से बना हुआ है वो हो गया इसका mass और density density यह होती है कि एक unit volume का mass कितना है यानि अब अब suppose कीजिए unit volume का मतलब है unit होती है कोई भी meter, centimeter, कुछ भी और volume का हम denote करते हैं cube से तो suppose कीजिए ये है इसका 1 cm3 तो इसके 1 cm3 का कितना mass होगा सबोस होगा 1 gram 2 gram जितना भी होगा वो होगी इसकी density तो आईए इस question को solve करते हैं अब हमारे पास ये formula है जो कि mass is equal to density into volume density हमको दे रखी है और volume हमको निकालना होगा अब अक्सर इस point पर बच्चे confuse जाते है mass और volume की बीच में देखिए mass क्या है सबोस ये cloth है तो ये जितने gram cloth से बना है वो है इसका mass और volume क्या है इस cloth ने अभी जितने cubic meter जगा गेर रखी है इस atmosphere में वो है हमारी volume अब सबोस मैंने इस cloth को कर गया fold तो इस folded cloth का mass तो उतने ही रहेगा अभी भी ये उतने ही gram cloth से बना हुआ है लेकिन अब इसका volume चेंज हो गया है क्योंकि इसका shape चेंज हो गया है और shape चेंज हो गया है तो इसने जो जगा ले लखी है वो भी change हो गया है तो ये difference होता है mass और volume में अब हम इस question को solve करते हैं तो mass निकालने के लिए हमें density दे रखी है और volume का formula होता है square का 4 upon 3 pi r cube अब हमें r तो दियानी है हमें इदे रखा है diameter जो की है 4.2 cm इसको हम convert कर लेते हैं radius में यानि हमको इसको 2 से divide करना होगा तो radius आगे हमारे पास 2.1 cm अब हमारे पास सारी values तो आ गई है तो फटावर्ट से हम इसका volume निकाल लेते हैं is equal to 4 upon 3 pi की value में लेता हूँ 22 into 7 multiplied by 2.1 into 2.1 into 2.1 अब हमें पता है 7 3 जा होता है 21 तो मैं इसको काट देता हूँ 3 जा और यहाँ पे एक point है 21 के बीच में इसले मैं लिख देता हूँ point 3 अब मुझे भी पता है 3 बंजा 3 तो मैं इसको भी काट देता हूँ और यह point 3 है इसले में 1 की जगह लिखूंगा point 1 अब 4 into 22 होता है 88 और 21 into 21 21 का मैं आपे square कर लेता हूँ 1 बंजा 1 2 बंजा 2 cross लगा के 1 टू जा 2 2 2 is a 4 1 2 out 2 4 4 तो 21 का जो है square वो है multiplied by 4 4 1 और यहाँ पे हम लगा देंगे point क्योंकि 2.1 into 2.1 है और साथ ही यह 0.1 से भी multiply हो रहा है इसले मैं यहाँ एक और point लगा जता हूँ जो होगा 0.441 अब मैं इन दोनों नंबर्स को भी रफ में multiply कर लेता हूँ 4 4 1 multiplied by 88 1 8 जा 8 8 4 जा 32 2 यहाँ 3 remainder 8 4 जा 32 32 और 3 होते हैं 35 cross 1 8 जा 8 4 8 जा 32 2 यहाँ 3 remainder 4 8 जा 32 और 3 35 8 8 8 और 2 10 0 यहाँ 1 कहरी 5 और 1 6 और 2 8 3 और 5 8 3 तो यह हमारा answer आ गया 3 8 8 0 8 और यहाँ पे 3 places के बाद decimal है इसले मैं यहाँ लगा जैता हूँ यहाँ पे decimal और unit हमारी हो जाएगी centimeter cube अब हमारे पास इस formula के according density भी आ गई है और volume भी आ गई है तो बस यहाँ पे value put करके हम answer निकाल लेते हैं density हमारी आई थी 8.9 और volume हमारा आया था 38808 point अब मैं इन numbers को भी multiply कर लेता हूँ 38808 multiplied by 89 89 जा 72 2 यहाँ 7 carry 09 जा 0 और 7 7 8.9 जा 72 2 यहाँ 7 carry 8.9 जा 72 और 7 79 9 यहाँ 7 carry 3.9 जा 27 27 जा 7 34 cross 8.8 जा 64 4 यहाँ 6 remainder 0.8 जा 0 और 6 6 8.8 जा 64 4 यहाँ 6 remainder 8 जा 64 और 6 70 0 यहाँ 7 remainder 3 जा 24 और 7 31 1 यहाँ 3 यहाँ 2 7 और 4 11 1 यहाँ 1 carry 1 और 2 1 और 2 3 और 6 9 9 और 4 13 3 यहाँ 1 carry 4 और 1 5 3 और 1 4 3 तो यहाँ गया है हमारा मास 3 4 5 3 9 1 2 और यहाँ पर टोटल 1,2,3 और 4 4 प्लेसे के बाद मैं लगा जाता हूँ decimal और unit हो जाएगी इसकी ग्राम्स तो गाईस आज की वीडियो के लिए बैस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स फर वाचिंग और आप सभी को Merry Christmas